हेलो दोस्तों, नमस्कार। Political Science लर्निंग में आप सभी का स्वागत है। हम लोग UGC NET political science के प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं। आज जो हम लोग पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का PYQ सॉल्व करेंगे, ये हमारा पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के PYQs का पार्ट वन वीडियो है। तो आइए देखते हैं आज का जो पहला क्वेश्चन है वो क्या है। Which of the following is not true about Peter Drucker. तो यहाँ पर पीटर ड्रकर के बारे में कुछ स्टेटमेंट्स दिए हुए हैं, आपको बताना है इनमें से कौन सा उनके बारे में करेक्ट नहीं है। पहला है author, he authored the book title the effective executive. तो उन्होंने इफेक्टिव एग्जीक्यूटिव बुक लिखी थी, ये करेक्ट है। He coin the term knowledge workers, तो नॉलेज वर्कर का टर्म भी पीटर ड्रकर के द्वारा क्वाइन किया गया था। He coin the term MBO, management by objective, ये भी उन्हीं के द्वारा, पीटर ड्रकर के द्वारा क्वाइन किया गया था। He coin the term smart, तो स्मार्ट टर्म इनके द्वारा क्वाइन नहीं किया गया था। तो यहाँ पर not true पूछा था, तो आपका जो करेक्ट आंसर होगा यहाँ पर फोर्थ नंबर ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। तो पीटर ड्रकर एक इन्फ्लुएंशियल ऑस्ट्रियन अमेरिकन ऑथर है, मेंटर है और कंसल्टेंट है। इनको कहा जाता है father of modern business management. Peter Drucker जो बुक लिखते हैं द इफेक्टिव एग्जीक्यूटिव लिखते हैं 1966 में। उन्होंने टर्म क्वाइन किया गया था, किया था नॉलेज वर्कर, अपनी जो बुक है द लैंडमार्क्स ऑफ टुमारो 1959 में। साथ ही साथ उन्होंने टर्म दिया था मैनेजमेंट बाय ऑब्जेक्टिव एमबीओ, जिसको कहा जाता है मैनेजमेंट बाय रिजल्ट भी कहा जाता है, ठीक ना। इसमें पीटर ड्रकर ने अपनी थ्योरी डेवलप की थी, ये अपनी बुक जो था the practice of management 1954 में। जो स्मार्ट गोल है ये डेवलप किए गए थे George Doran, Arthur Millers and James Cunningham के द्वारा 1981 में। उन्होंने आर्टिकल लिखा था there is a smart way to write management goals and objective. Smarts के अगर हम लोग टर्म को देखें तो एस फॉर होता है स्पेसिफिक, एम फॉर होता है measurable, A for attainable, R for realistic and T for timely. यानी हमको कोई भी गोल्स अचीव बनाने हैं, उसको अचीव करना है तो उसको इनको फॉलो करना पड़ेगा। यानी स्पेसिफिक होना चाहिए गोल, मेजरेबल होना चाहिए, अटेनेबल होना चाहिए, रियलिस्टिक और टाइमली होनी चाहिए, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following book is are authored by Max Weber. तो यहाँ पर मैक्स वेबर्स के द्वारा कौन सी बुक लिखी गई है या लिखे गए हैं, तो उनको आपको फाइंड करना है। तो the theory of social and economic organisation Max Weber के द्वारा लिखी गई तथा C number economy and society जो है तो मैक्स वेबर के द्वारा लिखी गई। यानी यहाँ पर आपका जो करेक्ट आंसर होगा वो फोर्थ नंबर ऑप्शन होगा, ए और सी ओनली, ठीक ना। तो theory of social and economic organisation 1948 में लिखी जाती है इनके द्वारा, और इकोनॉमी एंड सोसाइटी 1968 में लिखी जाती है मैक्स वेबर के द्वारा। द एलिमेंट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन 1955 में लिखी जाती है लिंडिन, लिंडन उर्विक के द्वारा, ठीक ना। और साथ साथ द एडमिनिस्ट्रेटिव स्टेट्स बुक है ये लिखी जाती है ड्वेल्ट वाल्डो के द्वारा।
नेक्स्ट का क्वेश्चन है, यहाँ पर आपको दो लिस्ट दी हुई है। लिस्ट एक में आपको थ्योरी और कॉन्सेप्ट दिए हुए हैं और लिस्ट दो, दो में जो है तो आपको थिंकर्स दिए हुए हैं, तो आपको इनको कौन थिंकर्स कौन सी थ्योरी या कॉन्सेप्ट देते हैं करेक्टली मैच कराना है। जैसे पहला है कंस्ट्रक्टिव कॉन्फ्लिक्ट, तो कंस्ट्रक्टिव कॉन्फ्लिक्ट का जो कॉन्सेप्ट दिया जाता है एमपी फॉलेट यानी मैरी पार्कर फोलेट के द्वारा दिया जाता है। Acceptance theory of authority and zonal indifference जो कॉन्सेप्ट है ये देता, दिया जाता है चेस्टा, चेस्टर आई बर्नार्ड के द्वारा। हायरार्की ऑफ नीड्स का जो कॉन्सेप्ट दिया जाता है अब्राहम मैस्लो के द्वारा दिया जाता है। हाइजीन मोटिवेशन थ्योरी जो दी जाती है फ्रेडरिक हर्जबर्ग के द्वारा दी जाती है। तो यहाँ पर जो आपका करेक्ट आंसर होगा सेकंड नंबर ऑप्शन होगा, यानी ए का फोर, बी का थर्ड, सी का सेकंड और डी का फर्स्ट। तो देख लेते हैं करेक्ट एक्सप्लेनेशंस। तो मैरी फॉर, पार्कर फोलेट जो तो बात करते हैं कंस्ट्रक्टिव कॉन्फ्लिक्ट की, वो इन डेप्थ एनालिसिस करते हैं बिजनेस ऑर्गेनाइजेशंस और पब्लिक के किस प्रकार से मैनेज किया जाए। The acceptance theory of authority जो दी जाती है जोन ऑफ इंडिफरेंस, ये दी जाती है बर्नार्ड के द्वारा कि कोई भी जो इंडिविजुअल है वो किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में पार्टिसिपेट करते समय किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। तो वो जोन ऑफ इंडिफरेंस का कॉन्सेप्ट देते हैं, वो बताते हैं कि इसके तहत कोई भी सुपीरियर अपने, कोई भी सबॉर्डिनेट अपने सुपीरियर की किन बातों को एक्सेप्ट करे और किन बातों को रिजेक्ट करे, उसको, उसका पता चलता है जोन ऑफ इंडिफरेंस के द्वारा। तो बर्नार्ड जो है तो एक्सप्लेन करते हैं उन कम्युनिकेशंस को जो लाई करते हैं inside the zone of indifference, उनको जो है तो सबॉर्डिनेट को एक्सेप्ट कर लेना चाहिए बिना एक भी सेकंड सोचे। और उसी तरफ ऐसे जो कम्युनिकेशंस जो सुपीरियर्स के द्वारा कम्युनिकेट किए जाते हों जो फॉल करते हैं out, outside of zone of indifference, उनको जो है तो रिजेक्ट कर दिया जाना चाहिए सबॉर्डिनेट्स के द्वारा। ठीक, सी नंबर यानी मैस्लो हायरार्की ऑफ नीड्स जो देते हैं वो दिया जाता है अमेरिकन साइकोलॉजिस्ट अब्राहम मैस्लो के द्वारा 1943 में अपने paper a theory of human motivations में, ठीक ना। वहीं फ्रेडरिक हेजबर्ग जो है वो देते हैं कॉन्सेप्ट एम्प्लॉय के एटीट्यूड और मोटिवेशंस के बारे में। साथ ही साथ वो कहते हैं कि कुछ ऐसे फैक्टर्स होते हैं जो डिटरमाइन करते हैं कि एम्प्लॉय का जो एनवायरनमेंट है वो उससे सेटिस्फेक्शन है कि नहीं, ठीक ना। ये अपना ये कॉन्सेप्ट जो देते हैं ये 1959 में बुक पब्लिश होती है motivation to the motivation to work में, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है arrange the following thinker in chronological order of their birth year. तो यहाँ पर कुछ थिंकर्स दिए हैं, उनको आपको अरेंज करना है क्रोनोलॉजी में किस ईयर वो बर्थ किए हैं। तो देख लेते हैं इसको हम लोग एक्सप्लान डिटेल एक्सप्लेनेशन के द्वारा। सेकंड नंबर आपका ऑप्शन करेक्ट होगा। यानी सबसे पहले हेनरी फेयोल जन्म लेते हैं, बर्थ होता है उनका 1841 में, ये 1841 से 1925 तक रहते हैं। एमपी फॉलेट की बात करें तो ये 1868 से 1893 तक रहते हैं, 1933 तक रहते हैं। चेस्टर बर्न, आई बर्नार्ड जो है 1886 से 1961 तक रहते हैं। डुएल्ट वाइल्डो जो है 1913 से 2000 तक रहते हैं। तो आपको जो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के थिंकर हैं उनके ईयर ऑफ बर्थ भी याद रखना है, उनका टाइम पीरियड क्या रहा है वो भी याद रखिए, ताकि जो इस तरह के क्वेश्चंस आए अगर तो वो आपसे बन जाए। हालांकि ये डिफिकल्ट होता है सभी थिंकर्स का ईयर ऑफ बर्थ याद रखना, लेकिन एक मोटा-मोटा आइडिया आपको होना चाहिए। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is the author of the study of public administration. तो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन जो बुक है the study of public administration, ये किस, इसके ऑथर कौन है? तो इसके ऑथर हैं ड्वाइट वाल्डो। ठीक ना, the study of public administration written by Dwight Waldo in 1955। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर कोटेशंस दिए हूँ, आपको पता करना है ये कोटेशंस लीडरशिप की डेफिनेशंस किसके द्वारा दी गई है। Leadership is the activity of influencing people strive willingly for mutual objective. यानी लीडरशिप वो एक्टिविटी है जिसके द्वारा लीडर्स जो है तो इन्फ्लुएंस करते हैं लोगों को कि उनके म्यूचुअल जो ऑब्जेक्टिव है उसको लिए लोग उसको कार्य कर सके उनकी इच्छा के अनुसार। तो ये जी आर टेरी के द्वारा कहा जाता है, इनकी जो है तो डेफिनेशंस है। तो लीडरशिप को जो है तो अलग-अलग थिंकर्स के द्वारा अलग-अलग डेफिनेशन दी जाती है। जॉर्ज आर टेरी जो देते हैं वो कहते हैं लीडरशिप को एज एक्ट, मानते हैं लीडरशिप को as act the activity of the influencing people to strive willingly for mutual objective. इसी प्रकार चेस्टर बर्नार्ड, के डेविस और कॉन्ट्स और डेनियल की जो डेफिनेशंस है आप लोग इनको भी देख लीजिएगा, कहीं भी एग्जाम्स में पूछी जाती है तो वो आपको पता रहनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, bureaucrat resist change, who propound this theory. तो ब्यूरोक्रेट रेजिस्ट चेंज ये थ्योरी किसके द्वारा दी जाती है? तो ये रॉबर्ट के मार्टन के द्वारा दी जाती है 1957 में। रॉबर्ट के मार्टन जो है तो बिलीव करते हैं जो ब्यूरोक्रेट्स होते हैं वो अपनी जो पोजीशन होते हैं उसको डिफेंड करते हैं, उसको चेंज होने, कोई भी चेंज है उसको होने से रोकते हैं। ठीक ना, तो ये जो थ्योरी दी गई थी रॉबर्ट के मार्टन के द्वारा दी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who among the following brought logical positivism in the study of policy making and relation of means and ends. तो ये जो लॉजिकल पॉजिटिविज्म पॉलिसी मेकिंग में और रिलेशन मींस और एंड्स के बीच रिलेशंस जो है ये पॉलिसी मेकिंग में किसके द्वारा कहा गया, बताया गया है? तो हर्बर्ट साइमंस के द्वारा बताया गया। तो हर्बर्ट साइमन जो है तो लॉजिकल पॉजिटिविज्म लाते हैं स्टडी ऑफ पॉलिसी मेकिंग में, साथ साथ वो रिलेशन बिल्डअप करते हैं, डेवलप करते हैं मीन्स, मीन्स और एंड्स में जो, जो भी पॉलिसी बनाई जाती है उसमें। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one of the following is not hallmark of developmental development administration. तो डेवलपमेंट एडमिनिस्ट्रेशन के कुछ कैरेक्टरिस्टिक दी हुए हैं, उनमें से बताना है आपको कौन सा नहीं है। तो डेवलपमेंट एडमिनिस्ट्रेशन चेंज ओरिएंटेड होता है, गोल ओरिएंटेड होता है, रिजल्ट ओरिएंटेड होता है, स्टेटस को ओरिएंटेड नहीं होता, यानी कि जो जैसा है वैसे बनाने, बल्कि वो चेंज ओरिएंटेड होता है। तो ये थर्ड नंबर आपका ऑप्शन है, ये जो तो नहीं है डेवलपमेंट एडमिनिस्ट्रेशन का हॉलमार्क। तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर होगा वो third number option status quo oriented होगा। तो देख लेते हैं हॉलमार्क ऑफ डेवलपमेंट एडमिनिस्ट्रेशन कौन कौन से होते हैं। चेंज ओरिएंटेड होता है, गोल ओरिएंटेड होता है, रिजल्ट ओरिएंटेड होता है, पार्टिसिपेशन ओरिएंटेड होता है, एक्शन ओरिएंटेड होता है, क्लाइंट ओरिएंटेड होता है, इकोलॉजिकल ओरिएंटेड होता है, टाइम ओरिएंटेड होता है और कमिटमेंट ओरिएंटेड होता है। तो इनको आपको याद रखना है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the rise and growth of concept of new public administration can be traced to. तो न्यू पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का जो कॉन्सेप्ट है वो किस प्रकार राइज और ग्रोथ हुआ है, तो उसके बारे में कौन-कौन से इवेंट महत्वपूर्ण है यहाँ पर दिए हुए हैं, तो आपको उनको बताना है कि कौन से न्यू पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन से संबंधित है। तो Haney reports on higher education for public services 1967 ये रिलेटेड है न्यू पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन से। म्यूनिक कॉन्फ्रेंस 1988 का जो है तो इससे रिलेटेड नहीं है, बल्कि जो म्यूनिक कॉन्फ्रेंस फर्स्ट था 1968 का वो न्यू पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड था। Philadelphia conference on the theory and practice of public administration ये भी रिलेटेड है, और public administration in a time of turbulence 1971 ये जो बुक लिखी गई थी ये भी जो है तो न्यू पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड है। तो यहाँ पर जो आपका करेक्ट आंसर होगा ए सी और डी, यानी फोर्थ नंबर आपका ऑप्शन जो है तो करेक्ट होगा, ठीक ना। तो देख लेते हैं जो न्यू पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन है ये डेवलप हुआ है लेट 1916 और अर्ली 1917 में। इसका जो उद्भव देखा जा सकता है वो देखा जा सकता है म्यूनिख कॉन्फ्रेंस जो फर्स्ट हुआ था 1968 में state university of New York Albany में, ठीक ना। इसमें इस कॉन्फ्रेंस में जो तो एक बुक पब्लिश की जाती है इस कॉन्फ्रेंस के रिजल्ट के बाद, public administration in the time of turbulence 1971 में, जिसको एडिट किया जाता है ड्वेल्ट वेल्डो के द्वारा। इसको सेमिनल वर्क माना जाता है न्यू पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के बर्थ में, ठीक। फिर उसके बाद हनी रिपोर्ट आती है on higher education for public services, इसका जो ये भी जो तो योगदान देता है न्यू पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के डेवलपमेंट में, ये पब्लिश होता है 1967 में। इसके बाद the Philadelphia conference on the theory and practice of public administration होता है 1967 में ही, तो ये भी जो है तो मदद करता है न्यू पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के डेवलपमेंट में, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is correct about the comparative public administration. तो कंपैरेटिव पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में इनमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है? तो comparative public administration focus on structure, process, behaviour, roles and impact of public administration system at international levels, तो ये करेक्ट है। Comparative administration group was set up in 1963, यानी जो सीएजी है कंपैरेटिव एडमिनिस्ट्रेटिव ग्रुप ये 1963 में जो तो सेटअप किया जाता है, ये भी करेक्ट है। Comparative administrative group CAG was founded by American political science association, तो अमेरिकन Political Science एसोसिएशन के द्वारा इसको फाउंड नहीं किया जाता, बल्कि फोर्ड फाउंडेशन के द्वारा फाउंड किया जाता है कंपैरेटिव एडमिनिस्ट्रेटिव ग्रुप को। तो सी नंबर आपका ऑप्शन इनकरेक्ट है। फिर डी है F W Riggs was the chairman of the CAG from the inception till the end of 1970। तो जब सीएजी कंपैरेटिव एडमिनिस्ट्रेटिव ग्रुप बना तो उसके जो चेयरमैन थे एफ डब्ल्यू रिक्स थे, तो ये भी करेक्ट स्टेटमेंट है। यानी यहाँ पर आपका जो ए बी और डी जो करेक्ट स्टेटमेंट है, यानी थर्ड नंबर जो आपका ऑप्शन है वो करेक्ट है, ठीक ना। तो comparative public administration focus on the structure, process, behaviour, roles and impact of public administration system at international level, इस पर फोकस करता है। इसके अलावा जो कंपैरेटिव एडमिनिस्ट्रेटिव ग्रुप है ये सेटअप किया गया था 1963 में। एफ डब्ल्यू रिक्स जो है तो चेयरमैन थे सीएजी के, जब ये बना था उससे लेकर 1970 तक। जो सीएजी है कंपैरेटिव एडमिनिस्ट्रेटिव ग्रुप जो है इसको जो फाउंड किया जाता है फोर्ड फाउंडेशन के द्वारा फाउंड किया जाता है, तो याद रखिएगा, ठीक। तो धन्यवाद दोस्तों, ये था हमारा कंपैरेटिव पॉलिटिक्स का जो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन है उसका जो हो तो part one video previous years questions का। ये वीडियो आपको कैसा लगा है आप अपने कमेंट्स के माध्यम से हमें जरूर बताइएगा। साथ ही साथ आप हमारे इस वीडियो को लाइक करें, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले तो ताकि जो इस तरह की आगे आने वाली वीडियोज हैं वो आपको मिल सके। धन्यवाद, थैंक यू।